यूपी में बिजली का टौती से हाहाकार मचा हुआ है। राजधाने लखनाओ के कई लाकोग में लोग हाथ के पंखी का सहारा लेकर राते काट रहे हैं। उत्तर प्रदेश में भीचन गर्मी के दौरान ये नजारे नए नहीं है। नबे के दशक में भारते अर्थविवस्था नौकर शाही से मुक्त होकर ब्रांड और चमकते बाजार की ओर बढ़ती चली गई है। लेकिन यूपी का बिजली विभाग लाल फीता शाही से कभी निजात नहीं पासका। जादा पीछे न जाकर कल्यान सिंग और मुलायम सिंग यादर की सरकारों से बात शुरू करें तो जमाना भी याद आता है कि जब लोग उस समय शहरों की बिजली देखकर गावों में बखान करते थे। जिन गावों में बिजली पहुँच गई थी वहाँ शाम ढलते ही अं बिजली को लेकर बाते भी बदलती रहीं लेकिन नहीं बदली तो सिर्फ एक बिजली 21 सदी से बिजली को लेकर किये गए वादे उतरप्रदेश में नेताओं के लिए बड़ी उपलब्धी है और दिवाली, ईद, होली और नवराती के दौरान बिजली कटोती ना किये जान या एक हफते रात में बिजली सप्लाई की विवस्था की गई है अब आप सोच सकते हैं कि जिस सूबे से लोकसभा की 80 सीटे आती हैं जहां सबसे जदा विधान सभा सीटे हो जहां राजनितिक जुमला आम हो दिली का रास्ता लखनव से होकर जाता है वहां की जनता भीशन गर्मी में सरकारों की ऐसी कृपा भी देख चुकी है ऐसा नहीं है कि बिजली विभाग गर्मी से निपटने के लिए तयारी नहीं करता ये तयारी बीते 30-35 सालों से हर साल शुरू हो जाती है बात अगर साल 2023 की करें तो 28 फरवरी को बताया गया था कि मुख्य सचिव दुर गर्मी में 28,000 मेगावार्ट तक डिमांड पहुँच जाएगी जो कि साल 2022 में 26,000 मेगावार्ट थी परवरी में होई मीटिंग का नतीजा कुछ भी नहीं निकला भीशर गर्मी को आज जनता जहेल रही है चिलचलाती धूप में बिजली विभाग के सबसे चोटे करमचार यानि लाइन में जगा जगा तूटे हुए तार और फोके हुए ट्रांसफार्मरों को ठीक कर रहे हैं दरसल इस विभाग के सबसे बड़ी समस्या इंफ्रास्ट्रक्चर के अपग्रेडेशन की है दब हुई जुबान से लाइन में भी बताते हैं कि बिजली घरों में प्र और फेडरेशन की चेर्मेन शैलिंद्र दूबे ने बताया है कि 27,615 मेगावार्ट बिजली की डिमान 14 जून की रात 11 बजे थी जो की अब तक सबसे जादा है लेकिन आकड़ा और भी चौकाने वाला है यूपी के साथ एक नहीं कई दुर भाग्ये हैं इतना बड़ा प्र मेगावार्ड बिजली दूसरे राज्यो या एंटी पीसी जैसे संस्थानों से खरीदा जाता है ओवरलोडिंग इतनी जादा है कि सिस्टम बार-बार बैठ जाता है जिसकी वज़ा से बिजली कर जाती है आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर